हेलो दोस्तो फॉल्टिकनिक कैप्सुल के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है डिपलमा कोर्स की सभी वीडियों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो आएए वीडियों को सुरू करते हैं तो देखिए ओबर हेट लाइन का जो हम इस्टीमेट ब किसी जगह ऑबर हेट लाइन जो है उसको खर्चा उसमें पहुंचाने वी कितना खर्चा आएगा यानि उसका एस्टीमेट बनारे तो उसका एस्टीमेट बनाने के लिए हम लोग एक सवाल को लिए थे ऊस सवाल को हम साल्व किये थे ठीक है उस सब्सक्राइब दूर लेकर जाना था तो अब यहां पर देखिए हमें एक किलो मिटर दर लंबी क्या करना है दूर लेकर लेकर जाना है लाइन तो उस कंडिशन में हम लोग कैसे सवाल को साल्व करेंगे 300 मिटर तक तो समय आया था ठीक ना और वो क्या था एकदम नई लाइन थी नई लाइन थी तो उस पर एक्स्टेंसर लाइन वहां पर नहीं था ठीक ना तो इसमें देखिए यह सवाल जो रहा आपके पास है यह उपरुक्त फिडर है मलब यह फिडर से किसी से जोड़ना है मल कोई एक पॉल है उस उस पॉल पे से लाइट लेकर आनी है तो वहां से लाइट को कैसे लेकर आया जाए और समान का गड़ना कैसे करें और उसके लिए हम लोग बात करेंगे ठीक ना पिछला वीडियो में हम लोग पहला पॉल और लाष्ट पॉल दोनों टर्मिनल पॉल रह ठीक है अभी तक जो चैनल को लड़के बच्चे सब्सक्राइब नहीं किये हैं आप लोग पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक जरूर करें ठीक है यदि आपको कुछ भी परसानिया इसमें आ रही है तो आपके प्लीज दिया गया है कि पंद्रह सो केविये लोड वहन करने वाले करने के लिए चार सो बोल्ट थ्री फेज पचास हर्टज चार तार चार तार एक किलोमेटर लंबा सीरोपरी लाइन ले जानी है ठीना उग्त फीडर मनला बहले से कोई उपस्थित फीडर है यानि एक्षेसन सीरोपरी लाइन से लिया जाता है लगले क्याकाना है यवले लाइन से लिया जा रहा है बिद्वान सीरोपरी लाइन एक्षेसनल लाइन दस मिटर पोल पर लगा हुआ है जो पहले Igre क्या करना इस पूरे कार में कुल कितने आवस्यक सामगरी लगेंगे और उसका पूरा मूल कितना होगा हमको यही बताना है ठीक ना तो बात हमारी आपको साफ से तो समय आ चुकी होगी यह कुछ आपकी बाते नहीं मेरे समझ पा रहे हैं तो आप कोशन को पढ़ लेजिए इस इधान यहां पर है एक पौल यहां पर है मिलएज पोल में पान से IS क्या है कि लाइन जा रही है लाइन इस परकार से जाई गई है इस पर से तो हमको लाएन को माले माले च könnte करिए कि इस पूल से कि या करना या लाइन को जोड़ करके कि हमको आगे लगाना है दूसरे सायड में इस सायड में हमको लाइन लेके जाना है तो यहां बात को समझे कि यहां-पम इसको जोडेंगे हम तो सार को लिया कि इसमें नहीं जोड़ेंगे कि इसमेंड हैं जोड़ेंगे कैसे आपस में निचे आपना क्लेंफ टीक है लगाएंगे गलाएंगे एक हम धो क्या कराएंगे हम यहां पर यह तो तार हमारा यहां से जाएगा यह यहां से जाएगी और यह जाएगी और यह जाएंगे तो इसमें देखिए यहां पर जमफर तार भी यहां पर लगेगा और प्लस क्या लंगे इसी पॉल पर क्लैंप लगेंगे पर यहां पर नहीं लगेगा यहां पर पॉल नहीं लगेगा इसी पॉल पर हमारा सब काम हो जाएगा अब हमारा पॉल का लगेगा यहां से आगे से शुरू होगा यहां से हम लोग का पॉल शुरू होगा ठीना पिछले वीडियो हम लोग देखे थे हमको यह वाला भी पॉल लगाना पड़ा था यह वाला पॉल भी लगाना पड़ा था इसलिए पहला पॉल भी टर्मिनल पॉल बन गया था ठीना यह लाश्ट पॉल और देखिए जब यहाँ पर यहाँ पर यह पूल की जरूरत नहीं है इसी पूल के लिए जिसे हम 6 प्लस 1 किये था तो अब यह 1 हम जोड़ेंगे नहीं क्योंकि यह हमको पूल लेना होना है नहीं थी न तो चलिए हम लोग यह तो हम लोग थोड़ी थोड़ी ओवर विव देखे हैं अब यह आगे हम लोग देखेंगे पूरी चीजे तो देखिए हम लोग देखे तो यहाँ पर पुरवा नुमान पुरवा नुमान भाई जो जैसे हम कल बताये थे उसी हिसाब से आज भी करना आपको है लाइन आधार 10 मिटर पोर पर लगाएंगे ठीना और क्या चालक जो होगा शिक्स बनलभगण छे कोर होंगे छे तार होंगे एक दो तीन चार पांच छे ये छे तार होंगे और बीच में एक तार और होगा इस्टिल का बीच में किस का कौन स तार होगा इस्टिल का एकतार होगा ठीक ना जिसकी मोटाई कितनी होगी तीन दसमलो छ छ तीन दसमलो छ छ छ तो एसकी एक डाया जो होती है तीन दसमलो छ छ की होगी ठीक ना यह बाते कहीं गए और यह क्या है कंडक्टर है थी ना तो हम लोग इस में ऐसी सर कंडक्टर प्रियोग करेंगे और लाइन का अंतीम पौल-टर्मिनल पौल करेंगे अभी जोश्य पताय में और क्या है लाइन का इस्पान 50 अमयों इस्पान 50 मिटर रखेंगे ढेकिए सवाल dł outlook के नहीं है इस्पान विछ कर चलेंगे किसी सवाल में भी ठीक है है लाइन का हर चवत्फा पोल मैं करेंगे लाइन में हर तार द्वारा यह देखिए चार तार द्वारा लेके जाना है तो इसलिए तीन फेस होगा एक न्यूटर लोगा उसमें तीन फेस होगा एक न्यूटर लोगा तो लाइन का लाइन एक सीधी देखा में लाइन तीन फेस चार तार सिस्टम द्वारा होगा और क्या है लाइन हम existing पोल से लाएंगे इसलिए पहला पोल टर्मिनल पोल नहीं होगा अभी में बताया ठीर यह पुरुवा नुमान था पुरुवा नुमान आपको हमें लगता है कि आप लोग को पूरी बात है समय आ चुकी होगी पुरुवा नुमान के बारे में लाइन का इस्पान की संख्या लाइन की संख्या जो होती है आपको पता है कि टोटल लाइन की लंबाई बटे के एक इस्पान टोटल बीस इस्पान आ गया अब बीस इस्पान यानि कूल पोलों की संख्या निकालेंगे हम तो बीस प्लस उन होना चाहिए लेकिन पहला पोल हम हम लोग नहीं लेंगे तो कूल कूल संख्या कितनी हो जाएगे पॉल नहीं होता तो हम प्लस वन करके लिखते और इसको हम टर्मिनल बनाते हैं हम आशा करते हैं आप लोग को यह बाते समया चुकी होगी ठीक है चलिए कंड़क्टर की साज के बारे हम लोग देखें ऐसको हम अखिए था कितना आ गए धारा इतना आ गया धारा इतना आने का बाद हमको यह पता चल गया कि कि ACSR conductor प्रयोग करेंगे यदि सपोच करिए कि आपको नहीं पता है कि current इतना आ गया तो कौन सा conductor प्रयोग करेंगे तो आप यदि कहिए तो एक में वीडियो बनाता हूं कि किस कितना कितना जो current होता है उसकी लिए किस-किस conductor को प्रयोग करेंगे ठीक है यदि आप यह जानना चाहते हैं कि मतलब कौन सा conductor कितने current को carry करता है तो वो वीडियो में अलग से बना दूंगा ठीक है नए तो फिलहाल में आप लोग EC को देखिए कि ACSR conductor हम लोग प्रयोग करेंगे यदि आपको यह साइज नहीं लिखना है तो मत लिखिएगा लेकिन यह इतना जरू ठीक है ठीक ना और प्लस दू परसेंट जोड निकालेंगे तो कितना होगा दो प्रसेंट जोड निकालेंगे चार हजार का तो 80 आ जाएगा चार दूना काट 80 और इसो जोड देंगे तो 4000 अजाएगे वह से बास वाई मारे तो यह हमारा एक यहाँ पर यहां पर यह दूकर ऑई देखिए अगया Pow इा अगय फिती टार्य से स्लगमगा पर यहाँ लगा कर तब इधर की तरफ स्थ लगा साथ तो यह जो यह पोल यह लगाते हैं यह इस लिए लगाएंगे हाँ पर यहां पर और यहां पर तो को दिखे इसमें कितने पॉलों को लिखना तो सभी पॉलों को लिखना तो सभी पॉलों को लिख सकते हैं बट आप यह जगह कम पड़ रहा है तो इस स्फ çok क्या तो कई今 पुटना तो यहां पर हो गया यह हो गया पचंवा चार चार आठ यहां पहुतना तो पांच करके में सीदे आठ दिखा दिया और इसकी अर्थिंग कर दिया फिर नौ के बाद देखिए 8-4-12 12 अर्थिंग बारह में देखिए नौ के बाद 12-14-16 होना चाहिए 13 लिख करके मैं कितां दिखा दिया 16 हो गया 16 के बाद 20 होना चाहिए यह 20 में देखा दिया हो मेरे पास यह ज़य यह आपको कि कितने लगा है पहला पॉल से लगा है कि कि देखा कि कितने लगें यह समसे है यह आर मर होता है वह समझ सकता है सबोंढ belongs पूरे पूरे बनाएंगे तो बना लेजिए ठीक है तो यह बाते किताबों में देखकर कि आप कंफ्यूज नहीं होंगे यह जो मैं बनाया हूं इस पर देखकर कंफ्यूज नहीं होंगे कि मलाट के बाद 9 आया 9 के बाद 12 आगया फिर 13 के बाद 16 आगया यह इसा बात नहीं है बीच में पूल है पर उसको मैं दिखाया नहीं हूं ठीक है आप चाहे तो लिख सकते हैं बना यह भी बना लेंगे तो अच्छा रहेगा आपके पास ठीक है तो चली आते हैं अब देखत किया हूं टेमिनल बनाने में कोई में अंतर नहीं किया हूं ठीक है सेम तो सेम बस में चार थे इसमें चार तर इसमें सबसें हमारा है यह गलत लिखा गया है अर्थिक होगा यह हमारा होगा यह सबसे नीचे होगा हमारा न्यूट्रल यहां भी देखिए यह नियूंटल कंडक्टर है कौन कंडक्टर है नूतर कंडक्टर है और यहां पर क्या है यह हमारा इंसलेटर है को इंसलेटर है हैite इननिटर यहाँ भी आपको है और यह języरेंक यह कोंसे लुप है यह उपर है पॉल टोपी और यह यह हम आप जाहिआ झाये था लेकिन यहां आयबोल टाइब करना लगा कर के लगा है कि लगाया है क्लैम्प लग सब्सक्राइब सब्सक्राइब 취소 पर 14 दो क्लैम्प लगेंगे कितने पर यह चार क्लेंप पहाएं होगा 만나 dulu टीन चार क्लेंप है कौन क्ल plag энергજलेंफ थो चार हमारे कितने क्या होंगे चार इसमें इंसुलेटर भी होंगे, सैकल इंसुलेटर भी चार होगा, चार हमारे इसमें सैकल इंसुलेटर होगा, और नट बोल्ड देखा जाए, तो नट बोल्ड भी हमारे इसमें चार होंगे, एक पोल पर चार, तो फिर 20 पोल पर किता हो जाएंगे, बताइए, 20 पोल पर जया आए आपना और दकातहि 그래도 एक्ष्टा लीते हैं अब देखें यहां पर यह एस्टे इस्टे वायर और यह हमारा पोल है और अब बस यही दिखाया गया है और कुछ है तो यह बाते हमको लगता है कि आपको सारी बाते इसमें समय था जो गल्ती थी मैं कटवा दिया यह काटना आपको यह काटना यह है यह नुटर लिख न लिखना है कि नहीं लिखाए गए इसटे वायरे है थार देखिये अथर से आ है तो पोल भाई इधर के तरब जुकने पाए जिसको हम इधर इसको खिच रखेंगे इधर हम खिच रखेंगे तो इसलिए इस्टे को हम इधर साइड से लगाएंगे वही लगाए हम ठीक है तो यह बात ध्यान देते रहिएगा अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं लोग तो नेक्स्ट पॉइंट में आप लोग देखेंगे कि समान का नाम क्या देखेंगे हम लोग समान का नाम देखेंगे तो समान का नाम में देखिएगा सेम उसी प्रकार से एक पोल चाहिए पहले देखिए ध्यान से कि हम लोग यह मलग क्या था इसमें पिछले बाले में क्य तो वहां से स्टार्टिंग कर दिये थे लेकिन इसमें करना क्या है कि बिधमान जो पॉल है अभी मैं स्टार्टिंग में जश्ट बताया था बिधमान पॉल है तो उसी बिधमान पॉल पर हम क्लैंप लगाकर इंसुलेटर लगाकर के काम कर रहे हैं तो वहां क्या क्या लगा क्लैंप लगा था इस्ट्राइब में इंसलेटर लगे थे फिर जमफर लगे थे इसके नट-बोल्ट भी लगेंगे लगे नIGows को भी लिखेंगे तो हम एक्षे्टिम PS पोड़ाये हैं उसको अलगसे अलगसे लिख लेते हैं भीधमान पोल पर क्या लगाय superstition पूल इंगलिस में हिंदी में बिधमान पूल हम ठीक ना तो दिखेए साइकल इंस्टर लगाये थे कितना लगाये थे चार क्लेंप कितना लगे गता चार और जमपर वायर कितना धाइँ मीटर एक एक तार के लिए चार तार है तो कितने होगा यहां प lave dripping करेंगे क्या करेंगे और फिर क्या ठेक लगाएंगी टेक कितना लगा नहीं तो यहां लगता है ur तौ इसको बांथने के लिए चाहिए था में इस सता है डीन उचलेटर में कम सी कम 2 मीटर 2 मीटर तार बांधा याता थीन तो यहां पे लिखा गया है 2 मीटर 8 तो अब यह मूल मूल डीखिये में पहले भी कहा था कि यह मूल अपने अनुसार आप लिखते रहे एक यह कोई मतलम नहीं है कि आप आप जो लिखें गलत है ठीक है आप जो लिखें वो सब सही है लेकिन एक अंताजा लिखेंगा कि जैसे लंशम हो बहुत आगे पीछे मत करिएगा इसको आप लोग तो हम यही आसा करेंगे आप लोग मूले को लिख लेंगे आप लोग मूले को लिखने के बाद एक दो सवाल आप देखेंगे किताबों भी देख लेंगे तो समया जाएगा नहीं तो मैं जेतना लिखा हूं उतना ही लिख यह कोई दिक्कत नहीं है लेकिन यह याद करना चल जाएगा ठीक है या मार्केट का रेट जो होगा आपको वही लिखियागा कोई दिक्कत नहीं है तो आए चलते आगे अब क्या चाहिए आप देखे अब देखे जो नया पॉल सुरूगा था पॉल नंबर वान वह उस पर क्या लगेगा वहां से अब लाश्ट पॉल तक क् कितने लगेंगे एक पॉल पर चार तो तो विस पॉल पर कितना असी ठीक ना तो क्लैम कितने लगेंगे असी और अभी उपर ही निकाल के दिखाए थे तार के लंबाई कितना होगा चार सु असी क्योंकि चार गुड़े 1,000 और प्लस दू परसेंट ज्छोल तो चार हजार इधरस हो गया ज्छोल के निकालेंगे तो असी हो जाएगा तोटल के लिर ना तो यह हमारा हो गया और इसके बाद देखिए जो निटल तार होगा वह उसी में यहूंकि तीन फेज एक तार होगा और देखिए अर्थिंग वायर कितना होगा अर्थिंग वायर कहां कितना होगा यहां पर ठीक है मुद्लब एक हजार बीस दू परसे निकालेंगे एक हजार का तो मुलब 20 मेटर और प्लस 35 मेटर के साब से आप कर लेजिए चार मेटर पांच पांच प्रेंप दस पर दस मेटर तक लिख लिए कोई दिक्कत नहीं है भूक लैंप बीस से यह बिस पोल है तो बीस पोल का अर्थिंग करन मेंगे यहांप दिखाना हमको है और किया हाँ यहां पर पांच में बंधकतार 160 मिटर ठीक ना 160 मिटर यहां पर यहांप होगा और भीस बातार मेंगा जो यह इस प्रकार से बना था ना यह वाला इसवी बुलते हैं हां तो कि कितना चाहिए हमको 195 मिटर ठीक है 155 मिटर 5 मिटर प्रती पोल की हिसाफ से 20 पोल है तो आप जो लिजिऊ से निकाल दिया गया है वुसम परकन सेट 6 चाहिए हमको कितना चाहिए 6 चाहिए यह कैसे पता पता चलेगा यहां से एक दो तीन चार पांच छे ठीक ना यहां से ठीक है तो यहां से आप लोग समझ सकते हैं यहां पर कि टोटल नट बोल्ट आप खंबो की कंक्रेटिंग ले लेकर खत्रा डेंजर बोल्ड लेंगे बारबेड वायर लेंगे ठीक है यह अपना ले लिजेगा क्योंकि यह सब में कामान है इतना लिखना तो बहुत मुश्किल नहीं आप लोग किया है ठीक ना तो चलिए सबसे पहले हम लोग समान का नाम दिखिए टोटल निकाले तो हम लोग इतना आगया और फिर इसको हम निकालेंगे तो इतना जाएगा तो आप लोग देख सकते हैं कितना आ गया 1,49,165 रुपिया 45 पैसा हमारा इतना आ गया यह हमारा हो गया उत्तर ठीक है टोटल खर्चा इतना आया मलब एक किलोमेटर लाइन ले जाने के लिए तो आई होप आपको यह वीडियो समय में आ गया होगा कि सवाल को साल्प कैसे करते हैं यदि एक्जिस्टिंग पोल हो त या कहिए कि तो आगे हम कोशन कर लेकर आओ रहा है तो कमेंट करके बताईएगा ने तो कहिएगा मैं इस चेप्टर को क्या करें खतम कर देते हैं अब सर्वी समेंस पढ़ेंगे नेक्ट चेप्टर में ठीक है तो अब जैसा भी आपको समयाता है आप कमेंट करके जरूर ब लाइक जरू कर ले ठीक है ओके है